नवरात्रि में अगर आप किसी खास मनोकामना के साथ कलश स्थापित करते हैं, पूजा करते हैं, तो आप जरूर जानना चाहते हैं आपने जो पूजा पाठ किया, माँ को मनाने के तमाम विधि विधान किया, तो माँ कितनी आपसे प्रसन्न है, आपकी पूजा स्वीकार हुई या नहीं। तो नवरात्र के दिनों में कुछ खास संकेत से आप ये जान सकते हैं। आज हम उन्हीं के बारे में आपसे बातें करेंगे। अगर सपने में नवरात्र के दिनों में खास चीज़ें मिले तो इसका मतलब है, आप देखते हैं अगर, तो धन संपदा भर से घर भर जाता है, मनोकामनाएं पूर्ण होती है। और उन चीज़ों में है माँ लक्ष्मी का वाहन उल्लू, सुहागवती स्त्री, श्रृंगार की हुई स्त्रियाँ जो होती हैं, और खासकर अगर सोलह श्रृंगार की भी स्त्री दिख जाए तो इसका मतलब है जीवन में सुमंगल कार्य होंगे, माता रानी की कृपा आप पर बरसेगी। अगर कमल का पुष्प देख लेते हैं, नारियल देख लेते हैं, तो इसका भी मतलब ये है कि आपका अब तमाम परेशानी खत्म होने को है और माता रानी की कृपा आप पर हो चुकी है। अगर आप, चूँकि यहाँ पर देखिए गाय को देखना सबसे ज़्यादा सर्वश्रेष्ठ माना जाता है, चाहे आप सपने में देखें या हकीकत में, सफ़ेद गाय मनोकामनाओं को पूरी करने वाली मानी जाती है। वैसे तो सांप दिखने से नाम से भी डर लगता है, लेकिन इन नौ दिनों में आप कहीं जा रहे हैं और आपको दाहिनी तरफ से सांप या बंदर जाते हुए दिख जाए, खासकर सुनहरा रंग का सांप हो, तो इसका मतलब है माँ की कृपा अब आप पर हो चुकी। घर से निकलते ही सुबह सुबह अगर गन्ना दिखाई दे तो पूजा स्वीकार होने के ये संकेत होते हैं। सुबह सुबह शंख की ध्वनि से आपकी आंखें खुले, मंदिर के शंख घंटे की ध्वनि से समझ लें माँ आप पर प्रसन्न है। अब जीवन में जो बुरे समय थे वो समाप्त हो गए, अब खुशियों भरे दिन आए। तो आप जान सकते हैं आपकी पूजा स्वीकार हुई या नहीं। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।